तो आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूं बहुत ही कमी इंग्रिडियन्स के साथ और बहुत ही जल्दी बन चाने वाली मुंफली शॉंदेश की रेसिपी मुंफली का शॉंदेश बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम मुंफली ले लिये हैं जिसको मैंने रोस्टेट करके रखा है तो अभी इस मुंफली को हम मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करके इसका एक दर-दरा पाउडर बना लेंगे तो मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग जाल ले लिया है जिसमें मैं थोड़ा-थोड़ा मुंफली एड़ करके इसका पाउडर बनाऊंगी एक साथ ज्यादा मुंफली एड़ नहीं करना है थोड़ा-थोड़ा मुंफली एड़ करके मिक्सिको चालू बंद चालू बंद करके ह हमें इसका पाउडर बनाना है ध्यान रखे जबी भी आप मुंगफली का पाउडर बनाए तो एक साथ कंटिनुवसली ज्यादा देज तक मिक्सी को ना चलाए नहीं तो मुंगफली से बटर निकलना स्टार्ट हो जाएगा जो कि हमें बिल्कुल नहीं चाहिए तो चलिए ऐसे हम बाकी मुंगफली को भी पाउडर बना लेंगे तो देखिए बाकी मुंगफली का भी पाउडर बनके तियार हो गया है अभी हम चीनी की चाशनी रेडी करेंगे तो अभी मैं यहाँ पर चीनी की चाशनी बना रही हूँ चीनी की चाशनी बनाने के लिए मैंने इस यह आपकप चीनी और हापकप पानी आद किया है तो अभी मैं इसे मीडियम फ्लेम में चाष्णी बना लोगी चाष्णी जो है वो एक तार की चाष्णी बनेगी तो हम इसे मीडियम फ्लेम में बना लेगी जब यह ज़ी थाइम पे मैं यहां पर दो इलाएजी को तोड़ के तो देखिञ जो है हमारी एक तारबाली वह तैयार होगी है आप देख सकते यहां तो मैंने अभी चिनी की चाष्णी को उतार की फ्राइम पैन ले लिया है अभी इसमें मैं जो चिनी की चाष्णी बनाया था उसे एड़ कर दूंगी और जो पीनट पाउडर हमने बनाया था वो पीनट पाउडर यानि कि मुवफली पाउडर को भी हम इसमें एड़ करतेंगे एड़ करके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप तो देखेए ये अभी मिक्शर के बाद एक डो जैसा बन गया है अभी भी हमें इसको कुक करना होगा हमें इसट तब तक कि करना पड़ेगा जब तक कि ना जैसे माने पहले भी बताया है ये खुद बखुद पैन छोड़ दे तो देखिए अभी ये एकदम डो जैसा बन रहा है और खुद बखुद पैन से अलग हो रहा है तो अभी हम गैस के फ्रेम को आफ करके इसे प्लेट में निगाल लेंगे तो अभी हम ऐसे एक स्टील या फिर अलमोनियम का प्लेट ले लेंगे जिसमें मैं थोड़ा सा ओइल ब्रश करूंगी आप इसमें घी भी ब्रश कर सकते हैं घी ब्रश करने से और भी अच्छा एक फ्लेबर आएगा पर मैं ओईली ब्रश कर देंगे अब इस ओईल को अच्छ तो देखिए मैंने एक रेक्टेंगूलर शेप दे दिया है और स्पैचुला के मदद से मैंने चाड़ो तरफ अच्छे से स्मूधिन भी कर लिया है तो अभी हम इसे 15 से 20 मिनित के लिए ठंडा होने देंगे जब यह थोड़ा बहुत गरम रहेगा उसी टाइम पर हम इसमें थोड़े बहुत काजू कानिश के लिए ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे क्यूंकि ठंडा होने के बाद यह काजू शौन्देश में सेट नहीं होगा इसलिए जब यह थोड़ा गरम रहेगा तब हम काजू के तो देखिए मैंने सर्फ कर दिया और तयार भी हो गया मुंफली का शॉंदेश देखते ही खाने का मन करें बिल्कुल ऐसा शॉंदेश बना है और इसका विप आप देख सकते बहुत ही थिक हुआ है तो ऐसे सिर्फ दो इंग्रिडियन्स के साथ आप बहुत ही जल्दी एक बह अपनी भायों के लिए या फिर कोई भी स्पेशल ओकेशन के लिए तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप इस मुंफली की शॉंदेश को एक बद सरू घर पे ट्राइ करें तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे इस वीडियो पे लाइक शेर कमेंट सर कीजिए और आगे ऐसी रेसिपी के लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब भी कीजिए और पास में रखा बिल आइकन को क्लिक करना मत भूलेगा तो मिलती हूं आप सबसे एक नए रेसिपी के साथ तब तक लिए बाबाई